सभी मंत्री मंदल के मानमी सदश्यगन, सभी सांसर्गन, देवे और सज्जनों आज संसर्थ भवन के इस एत्यासिक केंद्रिय कक्ष में आज हम सब भार्टिय सविधान की सत्रवी वर्ष घाड के एत्यासिक अवसर पर एकिप्तित हुएं सत्रवाश्पूर आज के दिन 26 नौंबर 1949 को इसी केंद्रिय कक्ष में भारत के सविधान को अंगिकार किया गया था आज के दिन एक नया इतियास कचा गया था जिसकी मधूर इसमृतिया अब भी हमारे मन में ताजा है आज के पावन अवसर पर मैं भारतिय सविधान को शर्षत नमन करता हूँ मैं नमन करता हूँ उन सभी सविधान निर्माताओं का जिनके परिश्यम और अप्रतिवी योगदान से हमारा अनुठा सविधान अस्तितिमाया आज से साथ दशक पूर जब हमें स्वतनता मिली थी तब हमारे सामने भारत के निर्मान की महती जिम्मेदारी थी तब उस दाइट को स्विकार करते वे देश की जनता ने भारत की सविधान सभा को महत्पूर्ण कारे की जिम्मेदारी दी थी इसके बाद भीम राओ अम्बेटकरजी एंव सविधान सभा के सभी मनिश्यों के अठक प्यासों से संपूर्ण भारत की आशाओं और उमिद्वों के परतीक के सरूप में भारत का सविधान निर्मान हुआ हमारा सविधान भारती संस्कती और सभीता के विकास की उतकष्ट अभी वेक्ति है यह हमारे आदर्निये पुर्वजों की दिव्य संकल्प का शंकवाद है इसने पुईत्र भी है और शधा का पात्र भी है बीते सत्र सालों में सविधान ने देश की विकास यार्चा में विशिष्ट भूमी का निभाई है लेकिन साथ दक्ष्ट कों के दोरान हमारे सामने नई चुनोतियों भी है और नई अवसर भी आये हैं तेजी से बदलती हुई अंतराश्टी परिस्तियों में हमारा सविध हमें मारदर्शन परधान करेगा ऐसा मिरा विश्वास है लेकिन इसके लिए एक नई दस्टी कोंसे सविधान को देखना होगा इस भावना से हम सविधान दिवस को करतवे पर के रुप में मनाएं और एक नई शुरुआत करें सविधान ने हम सब को मोलिक अधिकारों की र हमारे जे कुछ मौलिक करते भी निधारित किये गए है हम सब भारत वासी जिदी सविधान के अनुचेद इकाउन ए में दिये गए मौलिक करतेओं को अपने रोज मर्रा के आचर में उतारे तो हम बहुत जल्दी एक नए भारत का निर्मान कर सकते हैं हम सविधान के मौलिक करतेओं को देखें तो इसपश्ट हो जाता है कि उसमें मानवी जिवन के हर परलू को अनुचाशित करने की परिकल्पना की गई है हम सब देश व्यासियों से यही अपिक्षा की जाती है कि हम सविधान का पालन करें उसके आदश और स्वस्ताओं का आदर करें हम भारत की संपर्भूता एकता अखंता की रक्षा करें और उसे अशुन बनाए रखें हम देश की रक्षा और राष्ट की सेवा करें इसके साथ ही हम विग्यानी सोच विक्षित करते हुए अपने शिर्ट में शिष्टा हासिल करें सभीधान में जहां एक तरफ मॉलिक अधिकारों के रुपे हमें प्रयात आजादी और शक्तियां दियें दूसी तरफ संतूलन बनाते हुए मॉलिक गर्टियों का निद्देश करके हमें अनुशाशित भी किया है यह अनुशाशन मॉलिक अधिकारों दारा दी गई आजादी और शक्तियों के प्रयोग का एक जरूरी शर्थ है मुलिक कर्टियों के पालन से राष्ट की अधिकांश समश्याओं का समाधान हो सकता है सविधान में उल्ले किये गए मुलिक कर्टियों में हमें उन आदशों और मुल्लियों की याद दिलाते हैं जिनोंने संता सग्राम में हमें प्रेज किया है देश की संप्रभूता को बनाय रखने का दर्शन दिया है और देश में समरस्ता की भहार चलाई है लेकिन करतिवों से मूखोकर सिर्फ अधिकारों की बात करने से एक प्रकार का असंतुलन पेदा होता है इस असंतुलन की कारण देश की विकास में बादाया आती है और विकास की गती धीमे होती है आज संसत के दोनों संदों के प्रदिदियां उपस्तित हैं मेरा आप सभी से निवदन हैं कि आप इस बात पर आम राहें बनाएं कि अनुचित का अपारन स्रीफ विये का धीन नरे जाए हम समय आ गया है कि हम सभी सांसत देश के सामने एक ऐसा आदर्ष पस्तुत करें जा अधिकारियों के साथ साथ हम अपने कृतवियों का स्पनन भी करें और दूसरों को भी कराएं साथियों भारत का सविधान बस कुछ कानून और निमों की एक लिखित किताब नहीं है भारत का सविधान हमारे राष्ट की चेतना वादर्षों और सामुएक सपनों वाशाओं का प्रतिभिम्भ है इसलिए हमें सविधान को अपना पत्पतरशक बनाये रखना है हमें सविधान को रशना अच्मा प्योग करते हुए नए भारत की नई तस्वीर बनानी होगी और ये जिम्मेदारी हम सब के कंदों पर है आईए आज हम इस गोरोंपूर अफसर पर हम भारती सविधान के दिखाएगे रास्ते पे चलते हुए नए भारत के निर्मानी होगी